दोस्तों, क्या सरकारी कर्मचारी रख पाएंगे अपने खाते में 300 से अधिक अर्जित अवकाश यानी ईएल? जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी जानकारी यहाँ पर लोकसभा से निकल के आई है और जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये 5 फरवरी 2020 को लोकसभा में श्री उपेंद्र सिंह रावत जी की तरफ से एक प्रश्न पूछा गया था और उस प्रश्न के जवाब में यहाँ पर DoPT की तरफ से क्या जानकारी दी गई है, इसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी। वीडियो पूरा देखें, जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और आपके दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें, जिससे वो भी इस लेटेस्ट अपडेट के बारे में जान सकें। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर श्री उपेंद्र सिंह जी की तरफ से प्रश्न पूछे गए थे कि, कि क्या प्रधानमंत्री जी है बताने की कृपा करेंगे कि क्या सरकार सरकारी कर्मचारियों द्वारा अर्जित अवकाश संग्रह को 300 दिनों से अधिक करने तथा अर्जित अवकाश के व्यपगत होने की परंपरा को समाप्त करने के किसी प्रस्ताव पर विचार कर रही है, ताकि सरकारी कर्मचारियों को चिकित्सा आपात स्थितियों के मामले में इन अवकाशों को लेने के लिए समर्थ बनाया जा सके। यदि हाँ तो इससे जुड़ी हुई जानकारी क्या है और यदि नहीं तो इसके क्या कारण है। यानी कि एक सरकारी कर्मचारी क्या 300 से अधिक दिन का जो ईएल है अपने खाते में रख सकता है और जो 300 से अधिक ईएल हैं उन्हें मेडिकल लीव के रूप में या फिर कोई आपात स्थिति आती है, इमरजेंसी आती है, उस समय पर उनका यूज कर सके। तो ऐसा कोई प्रस्ताव सरकार के पास में है या नहीं है, इसके संबंध में ये प्रश्न पूछा गया था। और फिर इन प्रश्नों के जवाब में DoPT में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह की तरफ से जो, जो जवाब दिए गए थे वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। सबसे पहले कहा गया है कि जी नहीं, और सरकारी सेवकों के लिए चिकित्सा आपात स्थितियों के संबंध में केंद्रीय सिविल सेवाएं छुट्टी नियमावली 1972 के मौजूदा प्रावधान पर्याप्त माने गए हैं। यानी कि सरकार के पास में ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है यही न, या और ना ही सरकार कोई ऐसा प्रस्ताव लाने जा रही है जिसके तहत एक सरकारी कर्मचारी को 300 दिन से अधिक का ईएल अपने खाते में संग्रह करने का छूट दिया जा सके। तो ये एक बड़ी अपडेट यहाँ पर कि अभी तक ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है जिसके तहत एक सरकारी कर्मचारी अपने खाते में 300 से अधिक दिन का ईएल संग्रह कर सके। दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक और आपके दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें और ऐसी ही लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट्स को सबसे पहले जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।